अक्टर सुनील ग्रोवर अपने रोल्स की वज़ा से तो खबरों में रहते ही हैं, अगर उससे ज्यादा कपिल शर्मा के साथ कॉंट्रोवर्सी के कारण रहते हैं कभी उनकी कपिल शर्मा से दोस्ती की खबरे आ जाते हैं, कभी कपिल के माफी मांगने की रूमर्स तो यहां तक आ जाते हैं कि कभी शर्मा के शोव में वो वापस आ सकते हैं लेटस मामला अभी इसी से ही जुड़ा हुआ है हुआ यह है कि 15 सितंबर को सुनील ने एक ट्वीट किया और उन्होंने इसे इंस्पिरेशनल कोड जैसा शेयर किया इसमें सुनील ने लिखा सब कुछ आएगा लेकिन कुछ भी हमेशा के लिए नहीं ढहरेगा इसलिए हमेशा आभारी रहे और हाँ खूब हसे जरूर बाकी मेरे हस्बेंट मुझको डॉट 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 बस इसी ट्वीट के बाद खबरे आने लग गई क्योंकि The Kapil Sharma Show में वापसी हो जाएगी फिर क्या हुआ कि इन अफवाओं पर सुनील ग्रोवर से जब पूचा गया तो उन्होंने फैंस का सारा confusion क्लेर कर दिया जिससे उनके कुछ फैंस होड़ भी हो गए होंगे हाँ मैंने फैंस से जरूर कमबैक की बात कही थी लेकिन आप कयासों पर खबर नहीं बना सकते हैं सुनील ने आगे कहा कि कुछ मज़ेदार आने वाला है जिसका एलान वो कुछ दिनों में करेंगे वो भी उसका बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं जाहिर है उनके फैंस को भी थोड़ा से इंतजार तो और करना ही पड़ेगा बाकी मुझे ऐसा लगता है कि अब सुनील गोवर और कफिल शर्मय एक साथ काम नहीं कर रहे हैं तो लोग इतना इंतजार क्यों कर रहे हैं ठीक है गुथी हम सब मिस करते हैं कोई बाती यूट्यूब पर जब आप हमारा चैनल देखने जाएंगे तो गुथी की पहले वाली वीडियोस देख लेना और अगर आप इसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो लोलन टॉप कर फॉलो करते हैं कि यूट्यूब पर जाएंगी तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना चोड़ा से बेल आइकन है उसको प्रेस कर देना ताकि जैसे हम वीडियो डाले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और इंस्सेग्राम पर हमें जरूर जरूर फॉलो कर लेना थैंक्यू